हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल कैसे आप सब लोग आई होप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों को दिवाली के लिए रेडी कर रहे होंगे सजा रहे होंगे तो उसी के लिए मैंने एक डियाइवाई बनाया है जो कि मैं आप लोगों के साथ में रोल है यह साथ में लिए है मिट्टी के दिये डिजाइन वाले आप चाहो तो प्लेन दिये भी ले सकते हो और अब मैं इस रोल में जहां-जहां मुझे दिये लगाने वहां पे मार्किंग करके और कटर की हेल्प से कट कर लूँगी और इनके अंदर हमें दिये फसाने है ज यह खे जुड्याल कर लिए को कि शसी बाद सार जो कि लिएम वर्सेयर सा जाए मैं यह से लिएन के दो साएगा जूब mant language को मisasdi ने शुद्टी के लिए मैं फ्लावर्पोर्ट बनाया है तो सारा जो है वह पसाने अधी कर लिए यह उस को यह थाकर यह को आज पर साइक पतन यह वाला DIY बना रही हूं तो इसमें मैंने बीच में होल कर लिया है और इसके अंदर इसको फसा दूँगी और जो हमारा दिया स्टेंड है उसका एक जो बेस है वो थोड़ा सा मजबूत हो जाएगा और यह प्रोपर खड़ा रहे पाएगा और इस पे भी मैं थोड़ा सा फैवी कोल लगा के और इसके उपर क्ले लगा दूँगी तो यह थोड़ा सा और ज्यादा मजबूत हो जाएगा क्ले के उपर थोड़ा सा मैं डिजाइन बना दूँगी और उसके बाद में जो इसका उपर वाला पार्ट है जहांपे यह खुला हुआ है रोल तो इसके उपर मैं एक दिया लगा दूँगी आपके पास अगर कोई अच्छे से डिजाइन का दिया है तो आप वो भी लगा स और उसके बाहर से पूरा क्ले से इसको थोड़ा सा चिपका दूँगी और इसके बाद में छोटे-छोटे से क्ले की पैटल्स बनाके और इस पे लगा दूँगी तो यह पूरा फ्लावर जैसा लगेगा तो बहुती सुन्दर लगेगा जो हमने सबसे उपर वाला यह जो द दिया स्टेंड है वो बना लेंगे और कुछ बनने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है अब बारी आती है इसको पेंट करने की तो इसके लिए मैंने लिया है स्प्रेय पेंट आप चाहो तो डिफरेंट जैसे एक्रेली कलर आते हैं वो भी आप कर सकते हो बट यह सबसे इजी हो कहीं पेवी कोर्नर में या फिर अपने घर के एंट्रेंस पर रख सकते हो बहुत ही सुन्दर लगेगा और बहुत ही अच्छा सा बनके हमारा यह दिया स्टेंड रेडी हो गया है आए हो पाप लोगों को यह डिया वाई अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो ल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब दक के लिए बाई एंड थैंक यू